Question four, NageshKhadtare इनका सवाल है कि बहुत पढ़े लिखे लोग भी अंधविश्वासी क्यों होते हैं? हमेशा अ, मैं जब भी बड़े शहरों में व्याख्यान देता था तो मुझे लोग कहते थे, अरे क्या यहाँ व्याख्यान दे रहे हो, देहातों में वो अनपढ़ लोग बहुत अंधविश्वासु होते हैं, उनकी अंध उनके andhashraddha अंधविश्वास दूर कीजिए। तब मुझे जाहिर तरीके से बोलना पड़ता था कि जितने देहात के लोग अंधविश्वासी हैं उतने ही शहरी लोग और पढ़े लिखे लोग भी अंधविश्वासी होते हैं। अंधविश्वास का संबंध पढ़ाई लिखाई से बिल्कुल नहीं है। फर्क इतना ही कि देहाती लोग, शायद अनपढ़ लोग, भूतों पर विश्वास रखते हैं, मंत्र तंत्र पर विश्वास रखते हैं, करनी जादू टोना पर विश्वास रखते हैं, भानामती पर विश्वास रखते हैं, और बड़े शहरों के लोग बाबाओं पर विश्वास रखते हैं, गुरुओं के नाम पर, यानी गुरु यानी बाबा ही आखिरी में होते हैं, उन पर विश्वास रखते हैं, उनके आध्यात्मिक शक्ति पर विश्वास रखते हैं, उनके चमत्कारों पर विश्वास रखते हैं और ज्योतिष जैसी andhashraddha उन पर विश्वास रखते हैं, वो पत्रिका पर विश्वास रखते हैं, शुभ और अशुभ मुहूर्त पर विश्वास रखते हैं। तो हमको केवल इतना फर्क दिखेगा कि देहात के लोगों के कपड़े भी उसी ढंग से होते हैं तो उनके अंधविश्वास भी क्रूड फॉर्म के होते हैं। शहरी लोगों के, पढ़े लिखे के लोगों के कपड़े साफ सुथरे होते हैं, उनके अंधविश्वास भी साफ सुथरे दिखते हैं, लेकिन वो अंधविश्वासी ही होते हैं। ये फर्क क्यों नहीं है? इसके पीछे का कारण है हमारा एजुकेशन। हमारे एजुकेशन से हम विचार करने की क्षमता प्राप्त नहीं करते, जिसके बलबूते पर इंसान ने इतनी प्रगति की। एक नॉर्मल प्राणी से लेकर आज पूरे विश्व का कर्ता धर्ता बन चुका है इंसान, जिसमें हाथी जैसा बल नहीं था, शेरों जैसे पंजे नहीं थे, एक दुबला प्राणी केवल विचार करने की क्षमता के भरोसे उसने इतना बड़ा विश्व खड़ा किया, इतनी प्रोग्रेस की, इतनी प्रगति साध्य की। वही विचार करने की क्षमता हमारे एजुकेशन से डेवलप नहीं होती, उल्टी मारी जाती है। पहले कहा जाता था हमारे ऋषि मुनियों ने कहा इसलिए मानो।
आज वही बात पढ़ाई में दोहराई जाती है। अमुक ने कहा इसलिए मानो, तमुक ने क्या कहा इसलिए मानो। जो हमारे ब्रेन का सामर्थ्य है, लेफ्ट हेमिस्फीयर का थिंकिंग करने का, रीजनिंग करने का, उसको जगाने का काम आज का हमारा एजुकेशन नहीं करता है। इसको कहते हैं वैज्ञानिक दृष्टिकोण जीवन में प्राप्त करना। वो हमारे एजुकेशन के जरिए प्राप्त नहीं होता है। हमारे एजुकेशन की टोटल सिस्टम ऐसी है कि कुछ जो पढ़ाया जाता है उसको रटो, परीक्षा में लिखो, मेमोरी में ध्यान में रखकर परीक्षा में लिखो और ज़्यादा से ज़्यादा मार्क प्राप्त करो, उसी को होशियार व्यक्ति कहा जाता है। हमारे एजुकेशनल सिस्टम में ही विचारों की क्षमता बढ़ाने की प्रक्रिया शामिल नहीं है। ये सबसे पीछे उसका सबसे बड़ा कहेंगे हम कमी है हमारे जीवन में, सबसे बड़ी हमारे एजुकेशनल सिस्टम में ये कमी है। इस कारण पूरे भारत का ये चित्र कायम रहा है। इसीलिए हमारे देश में बहुत से साइंटिस्ट पैदा नहीं हो पाए, बहुत बड़े वैज्ञानिक संशोधन हम नहीं कर पाए। उसके पीछे का कारण यही है। जब लाखों लोग साइंटिफिकली विचार करते हैं, तार्किक दृष्टि से विचार करते हैं, रैशनल विचार करते हैं, वैज्ञानिक दृष्टिकोण का हिस्सा बनते हैं, तब जाकर उसमें से एक दो साइंटिस्ट बनते हैं। यहाँ तो करोड़ों लोग इस ढंग से विचार ही करने की क्षमता उनमें नहीं है, तो साइंटिस्ट कहाँ से पनपेंगे, कहाँ से बनेंगे। तो कहने का मतलब ऐसा है कि एक तरफ हमारे एजुकेशन से हमें ये बात नहीं आती, दूसरी तरफ हमारे घर के संस्कारों से भी अंधविश्वास बढ़ाने वाली बात आती है, तीसरा हो सकता है मीडिया। तो मीडिया अंधविश्वास फैलाने की बात ज़्यादा करता है, अंधविश्वास दूर करने के काम बहुत ही क्षीण तरीके से होता है। फिर रहा सवाल समाज में अंधविश्वास दूर करने वाले हमारे जैसे कुछ संगठन, कुछ लोग जो रैशनल है, rationality फैलाना चाहते हैं, उसलिए मेहनत लेते हैं। इनका काम इतना मर्यादित होता है कि आम जनता पर सब पर यह संस्कार हो, इतने बड़े पैमाने पर यह काम नहीं होता है। ठीक है, जितना प्रयास हो रहा है उससे कुछ लोग बदलते हैं, लाखों लोग बदले भी हैं, लेकिन ये बहुत लंबी प्रक्रिया चलने वाली है। अगर यही बात हमारे एजुकेशन में आ जाए तो केवल 10-20 सालों में पूरा का पूरा चित्र बदल सकता है, क्योंकि ऑलरेडी हमारे दिमाग में तार्किक विचार करने की क्षमता है, रीजनिंग करने की क्षमता है, हमारे ब्रेन के लेफ्ट हेमिस्फीयर में है। इसी को हमको जागृत करना है, जीवन के हर हिस्से में इसका उपयोग हो यह हमें देखना है, और ये एजुकेशन के जरिए बहुत प्रभावी ढंग से हो सकता है। तब जाकर ये पढ़े लिखे लोगों के अंधविश्वास दूर हो पाएंगे। दूसरा और एक कारण होता है कि हमको ये सिखाया जाता है कि आप जितना भी पढ़ते हो, विज्ञान हो चाहे कुछ भी हो, वो सच है, लेकिन उसके नियम आध्यात्मिक और धार्मिक क्षेत्र को नहीं लागू होते। और धार्मिक और आध्यात्मिक क्षेत्र का ही हिस्सा अंधविश्वास होने के कारण पढ़ा लिखा आदमी भी जो जानकारी रखता है, विज्ञान के बारे में जानकारी रखता है, विज्ञान के नियमों की जो जानकारी रखता है, उनको कभी भी इस क्षेत्र में लागू करता नहीं है और इसलिए उसको इन सवालों के जवाब भी नहीं मिलते हैं, इसलिए भी उसका अंधविश्वास कायम रहता है। यानी पढ़ाई में थिंकिंग रीजनिंग नहीं है और दूसरी तरफ अंधविश्वास कायम करने के लिए ऐसी एक फिलॉसफी हमारे दिमाग में थोपी गई है कि भाई जहाँ से विज्ञान खत्म होता है वहाँ से आध्यात्म और धर्म शुरू होता है, इसलिए धर्म और आध्यात्म का जो जो हिस्सा है वहाँ कोई नियम लागू ही नहीं होता है। इस कारण भी हमारे अंधविश्वास कायम रहते हैं। इसलिए हमारे देश में अनपढ़ लोग जितने अंधविश्वासी है उतने ही अंधविश्वासी पढ़े लिखे लोग हमको दिखते हैं। इसके पीछे का ये कारण है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube चैनल shyam manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।